आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello, the question is, an object is placed between two plane mirror set at 60 degree to each other, Themaximumnumberofimage seenwill be. तो देखो, दो प्लेन मिरर हैं और उनको एक दूसरे के 60 एंगल पे इंक्लाइन करके रखा गया है। तो यानी कि ऐसा कुछ सिनेरियो रहा होगा कि दो प्लेन मिरर हैं, ठीक है, इन दोनों प्लेन मिरर के बीच का एंगल जो है वो 60 डिग्री है और कोई ऑब्जेक्ट एस जो है वो हमने यहाँ कहीं रख दिया है, ठीक है। सिमेट्रिक मानते हुए हम लोग इसको बताएं तो देखो, अगर हम चाहते हैं कि मैक्सिमम नंबर ऑफ इमेज हमें पता करना है तो वो कैसे पता करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि 360 डिवाइडेड बाई थीटा, यानी ये एंगल थीटा अगर इवन है कि ऑड है, इवन है या ऑड है, पहले ये पता कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम लोग थीटा को 60 रखेंगे तो ये 0 डिवाइड करके यहाँ पे ये 6 आ जाता है। तो यानी कि हमें क्या पता चला, ये इवन है। ओके, तो यानी कि ये जब n की वैल्यू, ये हम कहें n की वैल्यू इवन है, n की वैल्यू इवन है मतलब और 6 की, 6 के बराबर है, तो नंबर ऑफ इमेजेस, इसे कहूँ या maximum images, number of maximum images seen हम लोग कैसे निकाल लेते हैं, जब इवन होता है तो n माइनस वन कर देते हैं, यानी कि 6 है तो 6 माइनस एक यानी कि 5 इमेजेस जो है वो हमें दिखाई देंगे जब हम लोग यहाँ पे रखेंगे किसी ऑब्जेक्ट को तो, और इसके बीच का एंगल 60 डिग्री जब रहेगा तब, ठीक है। तो आंसर हमारा 5 आ रहा है, therefore option C will be correct. Okay, तो ये पहले हमें पता करना पड़ता है कि इवन है कि ऑड है। इवन है तो ये n माइनस वन कर लेते हैं। Okay, thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।